हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल इस्सिसना देवतबाल ब्लॉग चैनल तो कैसे हैं आप सब I hope you all are very well तो आज मैं आपके साथ क्या शेयर कर रही हूँ यह आपको टाइटल से पता ही लग जया होगा तो इस वीडियो में आपके साथ मैं प्लांट पॉट की पेंटिंग एंड डेकोरेशन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तो यहां मैंने अच्छे से पहले जो पॉट है उसको अच्छे से स्क्रैच कर लिया है यह सैंड पेपर होता है उसके तुरूब मैंने इसको आप देक हैं इस तरीके से दोनों ही पट मैंथे से पहुं लोगे क्लिया है तो फज कि यहांग पर लिए है यह आप चाहो तो फिल्ले सकते हैं जो अबैसे ऑन भी लिप्र इं Frans मैंने यहां लिए यह कहें टो बिले लिए ब्रॉस यह देख़्िए द्यू टाइब के ब्रश है मेरे पास तो मैं इसमें से यह फास्ट वन चूज करके इसी से इपना पेंट करूँगी बहुत आसानी से एक शॉप के मिल जाते हैं तो मैं ले रही हूं येलो कलर थोड़े से पॉप अप कलर मैं ले रही हूं ताकि मेरा जो हॉल है उसमें मैंने जो कलर स्कंबिन को अच्छे से मैं कर दूंगी पेंट अच्छे सब्सक्राइब कर दूंगी जो मेरा इसमें से पेंट निकल गया था इसको मैं फिल करूंगी जहां-जहां से पेंट निकला था और उसके बाद मैं अपक्राइब अच्छे से तो फ्रैंट से किस तरीके से मैं अपना पॉट कर रही हूं किस तरीके से आप अपना पेंट कर सकते हैं किसी भी पॉट पे यह देखिया बहुत ही अच्छा कलर इसमेश पर आया है इस पर Corey cũng सा आग रही है यह कल्र बहुत कि द्राइ हो जाते हैं इस वागे को चूज किया है रहा ही और क्टा से मेरे मरत को ये हैं purple heart के plant इसको purple heart plant बोल जाता है और इसमें बहुत ही प्लावर खिलता है वह भी light purple color का तो ये धेखिये थर्ड वन में मैं कर रही हूं red color red color भी बहुत pop-up color है तो इसको भी मैंने अच्छे से ये देखे इस पर कर दिया है paint तो फ्रेंट्स यह देखिए यह तीनो मेरे पॉट्स है वो पेंट हो चुके हैं अगर आप चाहिए तो इन्हें ऐसे ही रख सकते हैं और अगर आपने कुछ डेकोरेशन करना है तो इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं एक्ष्णी मुझे डेकोरेशन को बहुत शॉख है इसलिए मेरे पास यह समाना भी लेबल रहता है यहां पर मैं प्रॉंट साइड में ही इसको डेकोरेट करूंगी पीछे साइड में नहीं करूंगी क्योंकि जो हिसाम को सामने दिखेगा इसी का मैं डेकोरेट डेकोरेशन करूंगी तो यह देखिए यह मेरा तक्रीबन तक्रीबन कम्प्लीट हो चुका है फ्रंट साइड में मैंने अपने सारे मिरर प्लेस कर लिए हैं तो इसकी लुकिंग में आपको भी दिखाती हूं यह कैसा लग रहा है तो यह लास्ट वन भी हो गया मेरा कम्प्लीट यह देखिए कितना प्यारा इसका लुक आया है बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है तो मेरा यह जो स्मॉल साइस का प्लांटर है पॉट है यह मेरा हो चुका है कम्प्लीट तो मेरे पास यह राउंड मिर थे तो इनको भी मैं अपने meditation में यूज करने वाली हूँ तो आप देख एको कैसे उस कर रही हूँ पटा फट से मैं इसको भी daiki rate कर दूगी तो जैसर जैसर डिजाइंग मेरे माइन में आता रहता है मैं वैसा वैसा ही इसको डेकोरेट कर रही हूँ कहीं से देखा भाला नहीं है मैंने तो यह देखिए मैंने थ्री प्लावर्स इसमें बनाए है मीरर के जो भी बहुत ही प्रीटी लग रहे हैं बहुत ही प्यारा मेरा पॉट त्यार हुआ है यह थर मेरे फोन की जो मैमरी वो फुल हो गई थी तो उसने कैप्चर करना बंद कर जिता हूं मुझे पता नहीं लगा बाद में मैंने इसको अच्छे से और डेकुरेट करके आपको शेर किया है तो फ्रेंस आपके पैस भी अगर कोई पुराने पॉट्स रखी हो जिनको आप यूज अच्छे से प्लांट लगा कि उन्हें ऐसे डेकुरेट कर सकते हैं अपनी घर की शोभा में चार चान लगा सकते हैं तो यह देखिए ज़रूरी नहीं है जिन चीजों से मैंने इसको डेकुरेट किया है उन्हीं चीजों से आप डेकुरेट करें आपके पास जो भी सब्सक्राइब एंड शेर तो नेक्स्ट वीडियो में बिलेंगे तब तक के लिए बाबाए